Hello dear student, this is RK Sharma from English world. Dear students, आज मैं कक्षा बारहवीं के छात्र छात्राओं के लिए chapter first teach me to listen Lord के क्वेश्चन आंसर्स लेकर के आया हूँ। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज की हमारी वीडियो।
पहला प्रश्न है आपका, what message do those who are our nearest give us. मतलब जो हमारे सबसे समीप हैं वो लोग हमें क्या संदेश देना चाहते हैं या क्या संदेश देते हैं। आपका आंसर रहेगा they give us the message that we should listen them and accepted as they are. मतलब वे हमें संदेश देते हैं कि हमें उन्हें ध्यानपूर्वक सुनना चाहिए और वे जैसे भी है हमें उन्हें स्वीकारना चाहिए। अगला प्रश्न है, who are the people far from us. मतलब वे कौन लोग हैं जो हमसे दूर हैं। आपका आंसर रहेगा these are the people who have no ray of hope in their life. मतलब ये वो लोग हैं जिनके जीवन में उम्मीद की एक भी किरण नहीं है। Who are forgotten by society, जिन्हें समाज भुला चुका है। And who are suffering a great deal, और जो बहुत अत्यंत पीड़ित हैं। ये वो लोग हैं जो हमसे दूर हैं। अगला प्रश्न है, whom does the poet wish to trust. मतलब किस चीज पर कवि हमसे कहता है कि हमें विश्वास करना चाहिए या हमें करना चाहिए। आपका आंसर रहेगा the poet wants us to trust our inner voice. मतलब कवि चाहता है हमसे कि हम अपनी इनर वॉइस पर विश्वास करें, मतलब जो अंतरात्मा की जो आवाज होती है उस आवाज पर विश्वास करें। अगला प्रश्न है, when does the poet wish to listen to the voice of God. मतलब कवि कब इच्छा प्रकट करता है कि हमें ईश्वर की आवाज कब सुनना चाहिए। तो आपका आंसर रहेगा the poet wants us to listen, मतलब कवि हमसे चाहता है कि हम सुने to the voice of God, मतलब ईश्वर की आवाज, when we are very busy, जब हम बहुत ज़्यादा बिजी हो, और आर गेटिंग बोर्ड, या हम बहुत ज़्यादा बोर हो रहे हो, मतलब फ्री हो बिल्कुल। When we are certain about something, जब हम किसी चीज़ के बारे में, किसी के भी बारे में बहुत ज़्यादा निश्चिंत हो, मतलब परफेक्ट हो कि हाँ ऐसा ही होने वाला है, और आर इन डाउट, या फिर हम किसी संदेह में हों।
And when we are surrounded by loud noises, चाहे हमारे चारों ओर बहुत ज़्यादा शोर शराबा हो या फिर और बाय सीरीन साइलेंट, या बिल्कुल शांत माहौल हो, है ना। इस प्रकार की जितनी भी कंडीशन है सभी में कवि हमसे चाहता है कि हम ईश्वर की आवाज को सुनें। अगला प्रश्न है, in what order does the poet wish to listen to the voices, मतलब किस क्रम में कवि हमसे चाहता है कि हम आवाजों को सुनें। Do you find any significance in it, in that, क्या तुम्हें इसमें कोई सार्थकता दिखाई देती है? तो आपका आंसर रहेगा, first the poet wants us to listen to our near and dear ones. कवि सर्वप्रथम हमसे चाहता है कि हम हमारे समीप के लोगों को ही सुने। Then to the downtrodden, उसके बाद जो डाउन ट्रोडन है मतलब समाज के द्वारा दबाए गए लोग हैं, ऐसे लोगों को सुने। सफरिंग, उसके बाद जो पीड़ित है उनको, एंड नेग्लेक्टेड पीपल, और जिनको अनदेखा किया गया है ऐसे लोगों की हम बात सुने। Then to our inner voice, उसके बाद हम हमारी अंतरात्मा की आवाज को सुने। And lastly to the voice of God, और अंत में हम ईश्वर की आवाज को सुने। This order is definitely significant, मतलब निश्चित ही ये क्या है, एक सार्थक क्रम है। Because, क्योंकि it begins from the least difficult to the difficult one, क्योंकि ये कम कठिन से और, अ, कम कठिन से शुरू होकर के अत्यंत कठोर की ओर जाता है। अगला प्रश्न है, what do you suppose the hopeless, the forgotten, the anguished want to tell us, मतलब जो होपलेस है, निराश लोग हैं, जो भुलाए जा चुके ऐसे लोग हैं और जो अत्यंत दुखी लोग हैं, वे हमसे क्या चाहते हैं, कि हम क्या करें उनके लिए। तो आपका आंसर रहेगा the hopeless, मतलब जो निराश लोग हैं वो, the forgotten मतलब जो भुलाए जा चुके वो, एंड the एंग्वेज्ड और जो अत्यंत दुखी है वो, want to tell us, वे हमसे कहना चाहते हैं, to give our sympathy, love and care, क्या हम हमें जो है एक जो संपत्ति है वो दें, है ना, और लव दें, प्यार करें उनसे, एंड केयर, और उनकी हम परवाह करें। अगला प्रश्न है आपका, how could listening to one's inner voice be helpful, मतलब किस प्रकार किसी की जो इनर वॉइस होती है, अंतरात्मा की आवाज होती है, वो हमारे लिए लाभकारी कैसे होती है, हेल्पफुल कैसे होती है। तो आपका आंसर रहेगा listening to one's inner voice be helpful us, मतलब हमारे लिए उपयोगी हो सकती है, इन बिकमिंग लेस अफ्रेड, इससे हम कम डरे हुए रहते हैं, as well as give us proper guidance, और साथ ही साथ हमें एक इससे प्रॉपर मतलब एक सही गाइडेंस भी मिलता है, एक मार्गदर्शन भी मिलता है।
लास्ट प्रश्न है इस चैप्टर का, what is the overall mood of of the poem. इस पोएम का जो सारांश है वो सारांश क्या है? आपका आंसर रहेगा the overall mood of the poem is that of love, care and devotion. मतलब इसका जो सारांश है वो क्या है? प्यार है, केयर है, परवाह है, और डिवोशन मतलब भक्ति है, to humanity and to God, मतलब ईश्वर पर और जो ह्यूमैनिटी मतलब मानवता पर, इन दोनों पर जो है हमें विश्वास करना चाहिए। तो आपकी वीडियो फिनिश हुई, उम्मीद है वीडियो आपको अच्छी लगी हुई होगी। यदि आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें। Thank you so much for watching the video.